क्या आपको पता है? Triceps Muscles Triceps Muscles हमारी Arms का 60% पर्ट कवर करती है बताना चाहूँगा मैं अपने उन दोस्तों को जो की Arms के नाम पे सिर्फ और सिर्फ Biceps पर फोकस करती है चलो यार डूले बनाते हैं डूले, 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 डूले अगर आप अपने Arms का Size बड़ा रखना चाहते हैं या उनका Size ग्रो करना चाहते हैं तो आपको Biceps के साथ साथ Triceps को भी Train करना बहुत ज़रूरी है Hello guys, welcome back Thanks for subscribing my channel and thanks for your Love and support तो दोस्तों, जैजैकी इंट्रो से clear है आज की जो हमारी वीडियो है, ये Triceps के और वर्काउट का तो बिना देरी करें, शुरू करते हैं 70 pounds का resistance मेंने स्टैक किया है, फर्स्ट एक्सराइज Triceps Push Down के लिए इसमें अपके elbows जो है, वो बोड़ी के क्लोज रहेंगे और लॉक्ड पोजिशन में रहेंगी आपको अपने Arm से पुछ करना है और यह ध्यान अखना की full range of motion परफॉर्म करें पूरा stretch करें नीचे और contact करें triceps को पूरी तरीके से इस exercise को आप बैटके भी परफॉर्म कर सकते हैं जिससे की यह workout खोला सा और हार्ड हो जाएगा सब ए exercise के हम 3 से 4 सेट कंप्लीट करेंगे और हर सेट में हम repetitions लेंगे 15-20 हर सेट के बाद अपनी बॉड़ी के according थोड़ा थोड़ा resistance बढ़ा सकते हैं second exercise जो हमारी रहे है triceps की overhead extension और इसके लिए मैंने stack किया है 50 pounds का weight इसमें भी आपको full range of motion acquire करना है आपका जो arms है वो आगे की तर stretch हो और यह exercise है बहुत effective exercise है क्योंकि इसमें आपके triceps के तीन हेड्स को target किया जाता है आपकी elbows जो हैं लॉग्ड रहेंगी और पूरा back तक जाएंगी हमारी first exercise की तरह है आप इस exercise में भी तीन से चार सट लेंगी और उसमें 15-20 repetitions को update करेंगी 70 pounds टैक किया है मैंने next exercise के लिए जो की है reverse triceps push down यह similar exercise है triceps push down की तरह है बस इसमें आपके जो grip रहेगी वो reverse direction में रहेगी इस exercise को आप single arm से भी perform कर सकते हैं यहाँ पर मैंने both arms का use किया है क्योंकि इससे आपका comes time में काफे अच्छा workout हो जाता है इस workout के भी आपको 15-20 reps complete करने है हर set की बीच में आप एक से दो मेंट का gap दे सकते हैं जो क्याप का रहेगा rest period फोर्थ exercise हमारे triceps extension रहेगी और इसके लिए मैंने स्टैक किया 70 pounds का resistance इसमें जबकि लेक्स की प्लेस्मेंट है वो बैंड के मिड में रहेगी और आपको इसमें उपर की तरफ पूरा squeeze करना है arms से दोनों arms का यूज़ कर सकते हैं आप इसमें और पूरा नीचे लेके आना है full squeeze upside and full down यानि की full range of motion का यूज़ करना आपको ताकि आपकी triceps muscles पूरी तरह कॉंट्रेक्ट हो सकें set skin between आप अपने arms को shake कर सकते हैं same exercise को आप easy बनाने के लिए इसको single arm भी perform कर सकते हैं जिसमें की आप alternate अपने दोनों arms को full range of motion में train करेंगे हर दो set के बीच में आप एक से दो मिट का gap दे सकते हैं फिफ्ट और लास्ट exercise है हमारी middle side extension और इसके लिए मैं स्टैक कि है 30 pounds for resistance resistance band की जो placement है वो इसमें middle में रहेगी और इसे आप single arm perform करेंगी इसमें आपकी elbows जो है वो ओपर की तरफ टाइट और stationary position में रहेंगी यानि की controlled way में आपको complete करना है पूरा squeeze करना है बाहर की तरफ पर stretch back करना है जिससे कि आपकी triceps की muscles पुरी तर activate हो सुके 15-20 wraps आपको दोनों side करने हैं इसी तरह से आपको दोसरे arm से भी अपने exercise को perform करना है elbows up and tight द्यान रहें कि अपनी कोहनी को यानि elbows को जड़ाएं नहीं squeeze करें पूरा बाहर की तरफ और फिर stretch back करें इस exercise में आपको अपने both side 15-20 wraps complete करने हैं और इसके भी आपको 3-4 set complete करने हैं हर set के बाद आपको अपना resistance जो है increase करना है जो की muscles की toning में बहुत help करता है गाइज इस workout के साथ हमारा triceps का workout complete होता है वीडियो कैसा लगा comment section में जरूर बताएं next video में एक और muscle group में आपके सामने जरूर लेके आऊंगा friends subscribe जरूर करे चनल को keep supporting keep smiling this is Ankit Shivan signing off